हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आधे कप सूजी से बनने वाली बहुत ही टेस्टी dessert जो कि सभी को बहुत पसंद आएगा। और आधे कप सूजी से पूरे परिवार के लिए ये dessert आप बना के तैयार कर सकते हैं। बनाना बहुत ईजी है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं suji ka rasmalai kaise banaya जाता है। अगर recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। गैस पे हम पानी को रख देंगे और इसमें हम एक अच्छे से उबाल आने देंगे। गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए, पानी बहुत ही अच्छे से उबलने लगा है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और पानी को हम यहाँ पे नीचे उतार लेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी एक छोटी चम्मच के करीब घी। आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे ऑलिव ऑयल ऐड कर रही हूँ। कोई भी आप ऐसा तेल यूज़ करें जिसमें अपना कोई फ्लेवर ना हो। और अब मैं इसमें हाफ कप सूजी ऐड कर रही हूँ। तो जितना हमें पानी लेना है उसका आधा हमें यहाँ पे सूजी ऐड करना और इसे हम लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे ताकि इसमें गुठली ना बने। और जैसे जैसे आप देखिए इसमें सूजी को मिक्स करेंगे पानी में, बिल्कुल पानी जो है सोख लेगा सूजी और बिल्कुल एक डो जैसा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे कवर करके लगभग 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये जो सूजी का हमारा पेस्ट है वो डो जैसा बन जाए। तो सूजी जब तक फूल रहा है, गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है और इसमें मैं यहाँ पे आधा लीटर दूध ले रही हूँ। और मैंने यहाँ पे दूध जो लिया है क्रीम के साथ ही मैंने ले लिया, मलाई के साथ में। फ्रिज में रखा हुआ दूध था तो मलाई ऊपर से जम गया है। इसे हम इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छे से और दूध में हम उबाल आने देंगे, बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। और यहाँ पे देखिए लगभग 10 से 15 मिनट में जो सूजी हमने रखी थी वो भी बहुत ही अच्छे से देखिए एक बिल्कुल एक डो जैसा हो गया है। ये बिल्कुल भी ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, तो बिल्कुल परफेक्ट माप के साथ आप पानी और सूजी लेंगे तो सूजी का डो बिल्कुल इसी तरीके का बनेगा। अब हम यहाँ पे एक थाली में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और जो हमने सूजी का डो बना के रखा है उसे थाली पे ले लेंगे। अभी हमें इसे बहुत ही अच्छे से मसलना है, बिल्कुल सॉफ्ट करना है। तो ये काफ़ी गर्म है इसलिए मैं थोड़ा सा इसे फैला के लगभग पाँच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। लगभग पाँच मिनट के बाद ये देखिए थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। इससे जो हमारी ये रसमलाई बनेगी सूजी की बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब हम इसे बहुत ही अच्छे से सूजी में मिक्स कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे इसी तरीके से मसलना है जिस तरह से हम छेना को मसलते हैं। तो जो मिल्क पाउडर है बहुत ही अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा और हमारा जो डो है वो भी बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हथेली की मदद से इस तरीके से मैं मसल रही हूँ और अगर हाथ पे चिपके तो थोड़ा सा आप इसमें ऑयल या फिर घी डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें ऑयल ऐड किया है और जो भी आप ऑयल ऐड कर रहे हैं तो उसमें कोई भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा सूजी का डो था बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया। लगभग एक मिनट मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है। डो यहाँ पे देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब हम हाथ को अच्छे से वॉश कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें से छोटे-छोटे से बॉल्स बनाएंगे। तो हाथ पे हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और जिस तरीके से हम अंगूरी रसमलाई बनाते हैं उसी तरीके से मैं यहाँ पे सूजी के बॉल्स को बहुत ही छोटे-छोटे साइज़ में बना रही हूँ। आप देखिए किस तरीके से मैं बना रही हूँ।
बहुत ही ईजिली ये बन जाता है। आप चाहे तो इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा भी रख सकते हैं। तो सारे जो सूजी के बॉल्स हैं हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो सारे बॉल्स मैं यहाँ पे देखिए बना के तैयार कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सारे सूजी के बॉल्स हमने बना के तैयार कर लिए और आधे कप सूजी से काफ़ी सारे ये रसमलाई के बॉल्स बन के तैयार हो गए हैं। और अब हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे जो हमने दूध उबलने के लिए रखा था, दूध भी अच्छे से पाँच मिनट से उबल रहा है और ये थोड़ा सा रिड्यूस भी हो चुका है। तो अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार और एक से डेढ़ मिनट हम इसे और उबाल लेंगे, क्योंकि चीनी डालने के बाद दूध जो है थोड़ा सा पतला हो जाता है। तो एक से डेढ़ मिनट उबलने के बाद अब हमने जो सूजी के बॉल्स बना के रखे वो सारा हम यहाँ पे डाल देंगे। अभी मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है और जब मैं यहाँ पे सारा बॉल्स डाल दूँगी उसके बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम यहाँ पे सूजी के बॉल्स को दूध में कम से कम दस मिनट पकाएंगे। तो हम इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे, ज़्यादा नहीं चलाएंगे नहीं तो ये टूट जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पाँच मिनट लगभग हो गए हैं। तो एक बार हम इसे फिर से इस तरीके से चला लेते हैं और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम और लो के बीच में रखा है। तो पाँच से छः मिनट हम इसे और उबालेंगे। और रसमलाई में फ्लेवर डालने के लिए मैंने यहाँ पे दो इलायची के दाने को कूट के डाल रही हूँ। इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है रसमलाई में। आप चाहे तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट को बारीक बारीक कट करके डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे इसे प्लेन रखा है। और यहाँ पे टोटल लगभग दस मिनट ये हमने सूजी के बॉल्स को दूध में पका लिया है और आप देखिए इसका साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। तो अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद जो ये दूध है वो और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और बहुत टेस्टी बनेगा। तो इसे मैंने इसी तरीके से छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए। लगभग 10 से 15 मिनट हो गए हैं और यहाँ पे देखिए दूध जो है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अभी जो रसमलाई है बिल्कुल अच्छे से ठंडा नहीं हुआ है, तो इसे आप बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लें, उसके बाद ही सर्व करें। तो फ्रेंड्स तैयार है हमारा सूजी का बहुत ही टेस्टी dessert suji ka rasmalai, जो कि बिल्कुल नई recipe है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, सभी को ये recipe बहुत पसंद आएगी। आप इसे सूजी की रसमलाई या फिर सूजी का dudh pitha भी कह सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपको ये recipe कैसी लगी। अगर ये ये recipe आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसे दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की और भी नई recipe के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.